हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि दोस्तों आप सबको आइडिया हो रहा है कि bstc first year का result दोस्तों अब जल्दी ही आने वाला है, क्योंकि सेकंड ईयर का result जो है धीरे धीरे सबका कंप्लीट हो रहा है। अब सब दोस्तों काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट थे कि उनकी आईडी किसी की खो गई है, किसी के पासवर्ड नहीं पता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपको आईडी और पासवर्ड कैसे पता करने हैं और किस तरह से आप अपनी सारी जो एक्टिविटीज़ हैं वो देख पाएंगे। एक बात दोस्तों आपको भी पता है, जैसे ही आप फर्स्ट ईयर में एनरोल हो जाते हैं तो आपको कॉलेज के द्वारा एक आईडी और उसके पासवर्ड दिए जाते हैं जो कि शाला दर्पण पर डीएलएड पोर्टल में लगाए जाते हैं और उसी आईडी और पासवर्ड से आपकी जो सारी एक्टिविटीज़ हैं, सारे दो साल का जो आपका कोर्स होगा तो उसी की उसकी जो सारी एक्टिविटीज़ हैं वो उसी आईडी के द्वारा होती है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आईडी और पासवर्ड आप अगर खो दिए हैं तो उनको वापस से कैसे लिए जाए। तो आइए देखते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको सिंपली शाला दर्पण सर्च कर लेना है किसी भी ब्राउज़र में और सीधा आप शाला दर्पण के पोर्टल पर आएंगे तो आपको सिंपली शाला दर्पण पोर्टल पर क्लिक करना है। सारी जो डीएलएड की एक्टिविटीज़ है दोस्तों शाला दर्पण पर ही सारी जो की जाती है, तो आपको और किसी ब्राउज़र और किसी साइट पर नहीं जाना है, ऑफिशियल शाला दर्पण की साइट पर ही आपको आना है। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम ले रहा है इसको ओपन होने में। फिर आप यहाँ पर देखेंगे डीएलएड का जो पोर्टल है उस पर आप क्लिक करेंगे डीएलएड एग्जाम्स पर। डीएलएड एग्जाम्स पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नया पोर्टल खुलेगा। नेटवर्क में थोड़ी प्रॉब्लम है तो उस वजह से थोड़ा टाइम लग रहा है ओपन होने में। जैसे ही आप डीएलएड एग्जाम पोर्टल पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली डेस्कटॉप साइट पे कर लेना है इसे, जैसे कि पूरा पेज आपके सामने ओपन हो जाए डेस्कटॉप साइट पे करेंगे। फिर आपको स्टूडेंट लॉगिन पर करना है। स्टूडेंट पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने यूजर नेम और पासवर्ड यहाँ पर मांग रहा है, तो आपको सिंपली यहाँ पर थोड़ा सा इसे अलग गलत कुछ डाल देना है इसमें, जिससे देखिए यहाँ पर आपके सामने ओपन हो जाएगा पोर्टल यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर अगर ये सिंपली किसी किसी के तो बिना कुछ डाले ही आ जाता है, बट किसी के यहाँ पर नहीं आ रहा है तो आपको गलत कुछ आईडी पासवर्ड डाल देने हैं इसमें, जिससे यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा। तो फॉरगेट पासवर्ड पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सिंपली अपनी डिटेल्स डालनी है। यहाँ पर मैं अपनी डिटेल्स डाल के आपको दिखाता हूँ। डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पे कर देना है, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है, जिस डिस्ट्रिक्ट में आपकी कॉलेज है। कोर्स आपको कर देना है, डीएलएड कर देना है। अगर आप संस्कृत से हैं तो संस्कृत आप वहाँ पे कर देंगे। इंस्टीट्यूट का आपको नाम दे देना है। यहाँ पर मेरी कॉलेज है ताज मेमोरियल, तो आप मैं यहाँ पे ताज मेमोरियल कर दूंगा। एडमिशन सीजन है जो लेटेस्ट है यहाँ पर बीस इक्कीस आपका, तो वो कर देंगे आप। कैंडिडेट का नाम आपको दो अक्षर यहाँ पे स्टार्टिंग में लिखने हैं, तो मैं यहाँ पे एल ओ कर दूंगा यहाँ पे। नेक्स्ट स्टेप है यहाँ पर कैप्चर कोड आपको डालने हैं, तो सिंपली वहाँ से आपको कैप्चर कोड कॉपी कर लेने हैं और यहाँ पर डाल देने हैं। स्मॉल लेटर्स में है तो आपको स्मॉल लिखना है, कैपिटल में है तो कैपिटल में लिखेंगे आप, ये थोड़ा सा आपको ध्यान है।
कैप्चर कोड आपको गलत नहीं डालने हैं, गलत डालेंगे तो फिर आपका डिटेल्स जो है शो नहीं होगी। एक बार दोबारा से आप डिटेल्स चेक कर लें जिससे कोई भी प्रॉब्लम आपको ना आए। नो रिकॉर्ड फाउंड आ रहा है, यहाँ पर हमने जो मेरी BSTC है वो कंप्लीट हो गई है, तो यहाँ पर नो रिकॉर्ड फाउंड आ रहा है। आपके सिंपली यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा और आगे आपके जो नंबर है उनके दो या तीन लेटर आपको दिखेंगे, तो वो नंबर आपको पता ही होंगे, तो वो नंबर आपको वहाँ पर डालने हैं। उन पर एक ओटीपी जाएगा और वो ओटीपी यहाँ पर डालते ही उन नंबर पर आपके आईडी और पासवर्ड भेज दिए जाएंगे। तो इसी सिंपल प्रोसेस से आप अपनी आईडी और पासवर्ड ले लेंगे। फिर बाद में आप चाहें तो पासवर्ड अपने चेंज कर सकते हैं। और जैसे ही आप अपने आईडी और पासवर्ड प्राप्त कर लेंगे तो आपको यहाँ पर यूजर नेम और पासवर्ड यहाँ पर डालने हैं, कैप्चर कोड डालना है। लॉगिन करते ही आपके सामने आपकी प्रोफाइल खुल जाएगी। वहाँ पर आपको सभी ऑप्शन आएंगे result वगैरह के, तो वहीं पर आपका result शो होगा। तो आप ये सारी प्रोसेस जो है पहले ही कर लें और एक दो बार ट्राई करके भी देख लें, अपनी प्रोफाइल खोल के देख लें। कुछ मिस्टेक्स हैं तो उनको कॉलेज से ठीक करवा लें। तो ये क्या है, आप पहले से प्रोसेस कर लेंगे तो जैसे ही result आएगा तो आप आराम से शो हो जाएगा आपका result, आराम से आप उस पर देख पाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो subscribe कर बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। हमारे चैनल पर दोस्तों BSTC से रिलेटेड हर प्रकार की अपडेट्स आपको मिलती रहती हैं, तो चैनल को subscribe जरूर करें। चलिए जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में नई अपडेट के साथ।